Hello everyone, welcome to all of you Geo politics. So recently ही आपने France में रॉयट से रिलेटेड बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स पढ़े होंगे। ये टॉपिक क्या है मैं आपको डिटेल से बताऊंगा, तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। होपफुली आपने इस इमेज को अब तक इंटरनेट पर देख लिया होगा। इस इमेज के पीछे का इंसिडेंट ही बेसिकली Protest के लिए जिम्मेदार है। हालांकि इसके पीछे एक वाइड History भी है, आपको उस History के बारे में भी बताऊंगा।
मैं सो
तो इसके पीछे का इंसिडेंट मैं आपको पहले बता देता हूँ। बेसिकली France की कैपिटल पेरिस, पेरिस में जो आउटर पेरिस है, जैसे दिल्ली है, दिल्ली में दिल्ली एनसीआर आता है, ठीक वैसे ही France में पेरिस है, जो पेरिस में आउटर पेरिस है। बेसिकली पेरिस के वेस्ट में एक ज़िला है, एक डिस्ट्रिक्ट है जिसका नाम है नैनटेर। वहाँ पे मंगलवार की बात है, सुबह एक मर्सिडीज़ कार, एक येलो कलर की मर्सिडीज़ कार बस लेन में चल रही थी। ये गाड़ी और कोई नहीं बल्कि नाहेल नाम का लड़का चला रहा था, जिसकी उम्र सत्रह साल बताई जा रही है। आपको बता दो कि इस समय गाड़ी में उसके दो दोस्त और सवार थे, एक ड्राइवर के साथ फ्रंट सीट पर बैठा हुआ था और एक बैक सीट पर बैठा हुआ था। पुलिस ऑफिसर्स का कहना है कि नाहेल ने पहले अपनी कार को बस के आगे से ओवरटेक किया, उसके बाद उसने फुटपाथ के पास अपनी कार की स्पीड को बढ़ा दिया। ऐसा करने से एक साइकिल सवार आदमी और एक आदमी जो कि पैदल ही रोड क्रॉस करने की कोशिश कर रहा था, उसकी जान जाते जाते बच गई।
और
पुलिस ऑफिसर्स ने उस गाड़ी को चेज़ किया और थोड़ी समय बाद उसको कवर कर लिया। पुलिस ऑफिसर्स का कहना है कि उन्होंने नाहिल से इंजन बंद करने के लिए कहा, लेकिन नाहिल ने ऐसा नहीं किया। नाहिल के ऐसा ना करने पर एक बार फिर पुलिस ऑफिसर्स ने उससे गाड़ी की रफ्तार धीमी करने के लिए कहा, लेकिन नाहिल ने ऐसा करने से मना कर दिया और स्पीड को इंक्रीज़ किया, ऐसा पुलिस ऑफिसर्स का कहना है। ऐसे में एक पुलिस ऑफिसर्स की जान जाते जाते बच गई, क्योंकि वो गाड़ी के साथ में ही था जहाँ पर आगे वाला टायर उसके पैर के पास था, ऐसा उसने बयान में कहा है। नाहिल के गाड़ी की रफ्तार बढ़ाने के समय साथ ही खड़े पुलिस वाले ने, जो कि विंडो के पास अपनी गन को पॉइंट किए हुए था, नाहिल के ऊपर दो गोलियां चलाई। एक गोली नाहिल के चेस्ट में लगी, वहीं दूसरी गोली नाहिल के कंधे में लगी।
एक
ऐसा बताया जा रहा है कि इसी वजह से नाहिल की मौत हुई। France में जो Protest चल रहे हैं उसका मेन कारण नाहिल को इस तरह शूट करना, साथ ही नाहिल की आइडेंटिटी बताई जा रही है। आपको बता दूं कि नाहिल अल्जीरियाई और मोरक्को मूल का एक निवासी था। बेसिकली नाहिल के मॉम डैड अल्जीरियाई और मोरक्को मूल के थे, लेकिन वो France में आके बस गए थे। प्रोटेस्टर्स का ऐसा मानना है कि नाहिल के खिलाफ जो कड़ी कार्रवाई की गई उसका बेसिकली कारण नाहिल के खिलाफ किया गया एक रेशियल डिस्क्रिमिनेशन है। वहीं पुलिस ऑफिसर्स का कहना है कि उन्होंने सिक्योरिटी पर्पस को ध्यान में रख के ऐसा किया। आपको बता दूं कि ट्रैफिक लाइट पर इस तरह पुलिस द्वारा दो हज़ार तेईस में किया गया ये तीसरा शूटआउट का केस है। बीते साल ऐसे तेरह केस दर्ज किए गए थे।
थे
रॉयटर्स ने अपनी एक रिपोर्ट में बताया कि साल दो हज़ार सत्रह के बाद से ट्रैफिक लाइट पर पुलिस द्वारा किए गए शूटआउट में ज़्यादातर अरब कंट्रीज के लोगों को ही मारा गया है, जिसका बेसिकली रीजन रेशियल डिस्क्रिमिनेशन बताया जा रहा है।
है है।
हालांकि पुलिस ऑफिसर्स ने बताया कि उन्होंने अपनी सिक्योरिटी को ध्यान में रखकर ही ऐसा किया। नाहिल के ऊपर पहले से ही पांच मामले दर्ज थे, हालांकि सभी मामले छोटे ही थे और सभी पांच मामले ट्रैफिक रूल्स को तोड़ने से ही संबंधित थे।
सब
आपको बता दूं कि नाहिल को सितंबर दो हज़ार तेईस में जुवेनाइल कोर्ट के जज के सामने पेश होना था, हालांकि उस पर किसी भी तरीके का आपराधिक मामला दर्ज नहीं था। आपको बता दूं कि जिस पुलिस ऑफिसर ने नाहिल को शूट किया था उसे पुलिस द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया है और उसने अपने वकील के थ्रू नाहिल के परिवार वालों से माफी मांगी है। देखिए, France में दो हज़ार पंद्रह में कई बॉम्ब ब्लास्ट हुए थे जो कि आतंकवादियों द्वारा कंडक्ट करवाए गए थे। इस वजह से France की पुलिस को साल दो हज़ार में कई तरीके की फायरिंग करने के अधिकार दिए गए थे, जैसे कि अगर किसी पुलिस वाले को ऐसा लगता है कि मेरी जान खतरे में है तो वो अपनी सेफ्टी के लिए शूट कर सकता है। अगर किसी पुलिस वाले को लगता है कि हमने जो सुरक्षा का घेरा बनाया हुआ था किसी ने उसको तोड़ दिया है सिक्योरिटी पर्पज़ को ध्यान में रखते हुए, तो फिर वो फायरिंग कर सकते हैं, उनको ऐसा अलाउ किया गया।
था।
पुलिस ऑफिसर्स को ये भी अधिकार दिया गया कि अगर उन्हें लगता है कि उनके द्वारा बनाया गया सुरक्षा घेरा तोड़कर कोई भागने की कोशिश कर रहा है जिस वजह से उनकी जान या फिर किसी सिविलियन की जान खतरे में पड़ जाती है, तो वो फायरिंग कर सकते हैं। चौथा, अगर कोई ड्राइवर जो कि गाड़ी चला रहा है अगर किसी भी तरीके से किसी भी सिविलियन को या फिर किसी भी पुलिस ऑफिसर को कुचलने की कोशिश करता है या फिर उसके साथी जो कि गाड़ी में बैठे हुए हैं किसी भी तरीके के सिविलियन को हार्म करने की कोशिश करते हैं, तो ऐसे में पुलिस फायर कर सकती है। और लास्ट सबसे आखिरी में ये अधिकार भी पुलिस को मिले हुए थे, अगर उन्हें लगता है कि किसी भी सिचुएशन में अगर वो फायरिंग करते हैं जिस वजह से किसी व्यक्ति की जान बचाई जा सकती है तो वो डिसीजन लेजिटिमेट माना जाएगा। देखिए, नाहेल के इस केस में सिचुएशन बिल्कुल अलग थी। अगर आप पुलिस ऑफिसर की पोजीशन को देखोगे तो वो गाड़ी के डोर के बिल्कुल साथ में थी, वो नाहेल के बिल्कुल पैरेलल था, वो किसी भी तरीके की गाड़ी के इंजन के आगे नहीं था जिस वजह से उसे कुचला जा सके। और दूसरा, गोली चलाने के आदेश जो 2017 में जारी किए गए थे उसमें कहीं ये नहीं लिखा था कि आप टू डी पर्सन को हिट करोगे। हाँ, लास्ट वाले क्लोज में लिखा था कि अगर आपको लगता है किसी की जान बचाने के लिए अगर आपको शूट करना पड़ता है तो आप पर्सन को शूट कर सकते हैं, नहीं तो आप उस गाड़ी के टायर को भी पंचर कर सकते थे, आप गाड़ी के शीशे के ऊपर फायरिंग कर सकते थे, आप पर्सन के ऊपर अगर एंड में आकर अगर आपको गोली चलानी भी पड़ती है तो आप वाइटल ऑर्गन को हिट करने के बजाय उसके पैरों पर गोली मार सकते थे। अगर आपको गोली चलाने का आदेश मिला है तो उसका ये मतलब तो नहीं है कि आप डायरेक्ट उस पर्सन को ही गोली मार दोगे जिससे उसकी मौत हो जाए। देखिए, मैं नाहिल को डिफेंड नहीं कर रहा हूँ, ऐसा संभव है कि वो गाड़ी को रिवर्स करके पुलिस ऑफिसर्स को कुचल सकता था, क्योंकि पुलिस ऑफिसर्स ने जो नाहिल के साथ कन्वर्सेशन की है वो हमारे पास इस समय नहीं है। जब तक इस केस की फाइंडिंग नहीं सामने आ जाती तब तक हम कुछ कॉन्क्रीट कह भी नहीं सकते हैं। लेकिन इस तरीके की फायरिंग को हम लेजिटिमेट भी नहीं ठहरा सकते हैं कहीं से भी। France बिल्कुल जल रहा है और ऐसा माना जा रहा है कहीं 2005 वाला इंसिडेंट दोबारा ना हो जाए। 2005 में क्या हुआ था पहले मैं आपको वो बता देता हूँ। साल 2005 में क्या हुआ, दो फ्रेंच सिटीजन जो कि फ्रेंच मूल के नहीं थे, उन्होंने पुलिस से बचने के लिए पावर स्टेशन के अंदर छुपना पसंद किया। ऐसे में करंट लगने से उनकी मौत हो गई, जिसके बाद France में बहुत बड़े लेवल पर Protest हुए थे, जिस वजह से फ्रेंच प्रेसिडेंट जैक चिराग ने पूरे France में इमरजेंसी को डिक्लेयर कर दिया था, क्योंकि स्थिति बिल्कुल भी नहीं संभल रही थी और बेकाबू हो चुकी थी। इस केस में दो पुलिस ऑफिसर्स को गिरफ्तार किया गया था, जिनको 10 साल बाद छोड़ दिया गया था। 2005 के बाद साल 2015 में France में इमरजेंसी डिक्लेयर की गई थी, क्योंकि तब France में बहुत से बॉम्ब ब्लास्ट के केस देखने को आए थे, जो कि एक आतंकवादी घटना थी। इसको काफ़ी समय तक लागू रखा गया था, जिसमें कई कड़े प्रावधान लागू किए गए थे। France जो कि यूरोप का एक डेवलप नेशन माना जाता है, मैं आपको बता दूं France में लगभग 83% तक डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है। ये सभी एस्पेक्ट में, चाहे वो इकोनॉमिक एस्पेक्ट हो, चाहे वो सोशल एस्पेक्ट हो, चाहे वो पॉलिटिकल एस्पेक्ट हो, ये डिस्क्रिमिनेशन बेसिकली ब्लैक्स के खिलाफ है। मैं आपको बता दूं वेस्टर्न कंट्रीज जैसे कि यूरोपियन कंट्रीज, इसके अलावा नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट कंट्रीज में हाल फिलहाल के कुछ वर्षों में इस्लामोफोबिया का तेज़ी से राइज हुआ है, जिसके लिए दो मेन रीजन जिम्मेदार मैं पर्सनली मानता हूँ, जिसमें से पहला हैगा माइग्रेशन, जिस तरीके से मिडिल ईस्ट से माइग्रेशन हुआ है, और दूसरा हैगा कोविड नाइन्टीन।
teen.
माइग्रेशन को मैं और साथ ही नैरो माइंडेड politics को प्राइमरी रीज़न मानता हूँ, जबकि सेकेंडरी रीज़न मैं कोविड नाइन्टीन को मानता हूँ। कोविड नाइन्टीन के समय हमने देखा था किस तरीके से अमेरिकन कंट्रीज़ ने किस तरीके से यूरोपियन कंट्रीज़ ने साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ के लोगों पर रेशियल कमेंट किए थे। जिस तरीके के हालात वॉर कंट्रीज़ में बने, जैसे कि मिडल ईस्ट कंट्रीज़ में इराक, ईरान, सीरिया, लेबनान, यहाँ पे जो हालात बने उस वजह से बहुत से लोगों ने माइग्रेट किया यूरोप की तरफ। मैं आपको बता दूँ, शुरुआत में यूरोप में इनका स्वागत किया गया, लेकिन समय के साथ ये अपने आप को यूरोपियन कल्चर के साथ एसिमिलेट नहीं कर पाए। और दूसरी तरफ कुछ यूरोपियंस का ये मानना था कि इनके यहाँ आने की वजह से हमारी जॉब्स खतरे में पड़ गई हैं और इनके यहाँ आने की वजह से हमारे यहाँ पे चोरी और रेप जैसे जो केस हैं उनकी संख्या लगातार बढ़ने लग गई है। और इन दोनों ही इशूज़ को बड़ा बनाकर far right wing political parties ने वोट बटोरने शुरू कर दिए। नतीजा इस्लामोफोबिया का राइज होने लग गया। और अगर ये आप मुझसे पूछो तो ये यूरोप की पॉलिसी में दिखाई भी देता है। यूरोपियन यूनियन ने साल 2016 में टर्की को हज़ारों करोड़ों रुपए दिए सिर्फ इसलिए ताकि वो अपने साउथ ईस्ट में एक प्रोविंस बनाए जहाँ पे माइग्रेट करने वाले लोगों को रखा जा सके। ब्रिटेन जो कि भले ही ईयू से अलग हो गया था, उसने भी अपनी पॉलिसीज़ को बनाया और कोशिश की कि माइग्रेट करने वाले लोगों को रवांडा में शिफ्ट किया जा सके। इन्हीं कारणों से राइट विंग पॉलिटिकल पार्टीज का यूरोप में और नॉर्थन अमेरिकन कॉन्टिनेंट में काफ़ी विकास हुआ है और उन्होंने कई जगह पार्लियामेंट में अपनी सीटें बढ़ाई हैं। उदाहरण के लिए इटली में जॉर्जिया मेलोनी ने अपनी सरकार बनाई जो कि राइट विंग पॉलिटिकल पार्टी से एसोसिएटेड बताई जाते हैं। साथ ही हाल ही में ग्रीस में हुए चुनावों में कई पॉलिटिकल पार्टीज जो कि राइट विंग बताई जाती है ने संसद के चुनावों में अपनी सीटें बढ़ाई हैं। वहीं स्वीडन में स्वीडन डेमोक्रेट्स नाम की पॉलिटिकल पार्टी जो कि डाइवर्सिफिकेशन का विरोध करती है ने संसद के चुनावों में कई सीटें जीती। यह भी एक राइट विंग पॉलिटिकल पार्टी ही कंसिडर की जाती है। स्वीडन में basically right wing political parties का बढ़ता दबाव ही है जिस वजह से स्वीडन में उनतीस जून 2023 यानी कि परसों ही स्वीडन के लोगों को फ्रीडम के राइट को ध्यान में रखते हुए ईद के दिन कुरान तक को जलाने की इजाज़त दे दी गई।
है। में थी।
France में इसका क्या इंपैक्ट होगा? France में देखिए बेसिकली जो France की पॉलिटिकल पार्टी है जो कि इस समय अपोजिशन में है, पर्सनली मेरा मानना है जो कि far right wing political party है जो कि डोनाल्ड ट्रंप भी जिनके आगे कुछ नहीं है, उनके नेता मरीन लापेन ने इन इशूज़ को पहले से ही उठाना शुरू कर दिया है। आपको बता दूं कि मरीन लापेन को साल 2022 में राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन के खिलाफ लड़े गए चुनाव में इकतालीस प्रतिशत मत मिले थे, जो कि पिछले चुनावों से आठ प्रतिशत ज़्यादा थे।
थे।
ये दर्शाता है कि कहीं ना कहीं ना सिर्फ यूरोप में बल्कि France में भी राइट विंग का काफ़ी तेजी से उभार हो रहा है।
थे। और है।
मरीन लापेन की नीतियाँ क्या हैं? नाटो से संबंध तोड़ लेना, ईयू से बाहर निकल जाना, माइग्रेंट्स को वापस भेजना, इस्लामोफोबिया को बढ़ावा देना।
इस इस
इस सबसे इंडिया पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा? देखिए ये टॉपिक सबसे इंपॉर्टेंट है। देखिए इस्लामोफोबिया तो एक टर्मिनोलॉजी हो गई जिस वजह से हम कह सकते हैं कि इस्लामों को टारगेट किया जा रहा है, लेकिन असल में साउथ ईस्ट एशियन नेशन मूल के लोगों को भी टारगेट किया जा रहा है। कोविड नाइन्टीन के समय हमने देखा था किस तरीके से साउथ ईस्ट एशियन नेशन के मूल के लोगों को टारगेट किया गया, उनको ब्लेम किया गया कि उन्होंने कोविड नाइन्टीन को स्प्रेड किया है। आपको बता दूं कि आज पाकिस्तान के मुसलमानों से ज़्यादा संख्या भारत के मुसलमानों की है। इंडोनेशियाई मुसलमानों के बाद भारत के मुसलमानों का नंबर आता है। इस तरीके से अगर हम देखें तो मैं आपको बता दूं, पर्सनली अगर आप मुझसे पूछे तो भारत का इस इशू के ऊपर कमेंट ना करना एक तरीके की खामोशी, कहीं ना कहीं हमारी चुप्पी इसको समर्थन या बढ़ावा देगी। लेकिन पॉलिटिकल एस्पेक्ट में, Geo-politics में हम ऐसा कर नहीं सकते हैं, क्योंकि France के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन ने और वहाँ की प्राइम मिनिस्टर दोनों ने ही नाहिल के पक्ष में अपना मत दिया है और पुलिस की कार्रवाई की निंदा की है। हालांकि मैं आपको बता दूं, उन्होंने ये भी कहा कि प्रोटेस्टर्स को इस तरीके से आगजनी नहीं करनी चाहिए। देखिए France के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों की पोजीशन इस समय France में काफ़ी वीक है। मैं आपको बता दूं, चाहे वो कोविड नाइन्टीन के बाद गिरती अर्थव्यवस्था हो या फिर हाल ही में लॉ लाया गया था जिस वजह से पेंशन के नियम चेंज किए गए थे, या फिर इसके अलावा ये Protest हो। अगर अगले प्रेसिडेंट के चुनाव के लिए जिसमें मरीन लापेन की दावेदारी बताई जा रही है काफ़ी मजबूत है, अगर चुनाव जीत जाती है तो भारत के लिए ये काफ़ी बड़ा झटका होगा। इंडो पैसिफिक रीजन में भारत की इंपॉर्टेंस France के लिए बरकरार तो रहेगी, लेकिन France और भारत के रिश्ते पहले जैसे नहीं रह पाएंगे। हालांकि जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ अभी तक भारत की सरकार ने किसी भी तरीके का डायलॉग France की गवर्नमेंट के साथ इस टॉपिक को लेकर नहीं किया है। अगर इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी डेवलपमेंट होती है तो उसके ऊपर मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो बना दूंगा। फिलहाल के लिए ये है इस वीडियो का end. See you in next one, till then have fun.